श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित pradeep Mishra Ji द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं ताकि आपको सभी उपाय आसानी से समझ में आ सकें। दोस्तों, 7 मई और 8 मई अमावस्या वैशाख मास की बहुत ही पावन सी अमावस्या पड़ रही है, जिसमें अगर आप 7 तारीख से 8 तारीख के बीच में कोई ऐसे उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन में अगर कोई कष्ट चल रहा है या कोई परेशानी हो रही है तो वो निश्चित रूप से समाप्त हो जाएगी। अमावस्या जो होती है वो पितरों को समर्पित होती है। अगर आपके घर में कोई पितृदोष है, काल सर्प दोष है, तो आप अमावस्या के दिन ये उपाय जरूर से करें। आपको कोई भी पूजा कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गुरुजी हमेशा यही बताते हैं कि अगर काल सर्प दोष है, पितृदोष है, बहुत भयंकर पितृदोष है, तो भी आपको पूजा कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ऐसे कुछ उपाय कर सकते हैं तो आप ज़रूर से करिए, क्योंकि जो शिव महापुराण कथा है उसमें बहुत बहुत ज़्यादा बल है और उन जो उपाय हैं वो भी बहुत ही उपयोगी हैं। तो देखिए, एक नियम बना लीजिएगा कि अमावस्या को शाम के समय एक तिल के तेल का दीपक लगाना ही है। प्रदोष काल में शाम के समय 7 बजे के समय एक दीपक अवश्य लगाएं। उसके साथ साथ एक लोटा जल प्रदोष काल से पहले चढ़ा दें, मतलब सूर्यास्त हो उस समय आप एक लोटा जल पितरों के निमित्त जरूर से चढ़ा दें। और आप अगर चाहते हैं कि पितरों का आशीर्वाद मिले, मुझे हमेशा तरक्की रहे, क्योंकि पितरों का आशीर्वाद सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके सक्सेस में, आपकी कामयाबी में, क्योंकि भगवान भी तभी आशीर्वाद देते हैं जब हमारे पितृ खुश होते हैं, क्योंकि पितृ हमारे पूर्वज होते हैं और जब हम अपने पूर्वजों को खुश नहीं रख सकते तो हम भगवान को क्या ही खुश रखेंगे। तो पितरों का आशीर्वाद बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पितृ खुश रहें, आपको आशीर्वाद दें, आपके बच्चों को तरक्की दिलाएं, तो आपको क्या करना, हर एक अमावस्या को एक नियम बना लीजिए। हर एक अमावस्या को सुबह उठकर नहा धोकर जो काले तिल होते हैं, एक लोटा तांबे का लोटा लीजिए, उसमें जल भरिए और काले तिल डाल दीजिए जल के अंदर, और एक लोटा जल सूर्य भगवान को पितरों के निमित्त हर अमावस्या को चढ़ाना शुरू कर दीजिए। आप 5 अमावस्या कर पाएंगे। आप देखेंगे कि जो दिन आपके पहले थे 5 अमावस्या से पहले और वो 5 अमावस्या के बाद के जो दिन हैं, आप खुद ही समझ जाएंगे कि आपको कितना अंतर समझ में आ रहा है।
जो चीज़ करने में आपको महीनों लग जाते थे वो आपके सप्ताहों में पूरे हो जाएंगे। ऐसे हमारे पितृ होते हैं। पितृ कभी हम हमसे रुष्ट नहीं होते हैं, बस उनको हमेशा याद रखना चाहिए और उनको खुश रखना चाहिए, ठीक है। को-, कोई भी किसी के भी पितृ ऐसे नहीं होते हैं जो अपने बच्चों को, अपने, अ, जो नाती पोते हैं उनको दुखी रखना चाहें। लेकिन जो समय होता है, कुछ समय ऐसे होते हैं जो कि पितरों के निमित्त उनके लिए कुछ दान पुण्य करना जरूरी होता है। अभी वैशाख महीने का बहुत ही पावन सा, अ, पर्व चल रहा है, क्योंकि वैशाख सबसे अच्छा शुभ होता है, क्योंकि जेठ में ज़्यादा पूजा नहीं होती है। तो वैशाख में एक भी दिन चूकिएगा मत, आप हर एक दिन के जो भी उपाय हैं वो आप ज़रूर से श्रद्धा भाव से कीजिए। चलिए आप आगे बढ़ लेते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ। देखिए, अगर आप पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के समय दीपक नहीं लगा पाते तिल के तेल का या सरसों के तेल का, तो आप एक नियम बना लीजिए। आपको क्या करना है, एक मिट्टी का पात्र लीजिए, एक छोटा सा मिट्टी का दीपक लीजिए, ठीक है। <clears throat> वो दीपक क्या करना है, एक दीपक बना लीजिए कि ये पितरों के लिए है दीपक। हर एक अमावस्या को हमें ये दीपक प्रज्वलित करना है, लगाना है। कहाँ लगाना है? आपके घर में रसोई में, जहाँ पर आप पीने का जल कहाँ पर रखते हैं, रसोई में भर के तो रखते होंगे ना भाई, कहीं पर भी, जैसे एक्वागार्ड में रखते वैसे कोई मटका, कलश, जग जिसमें आप पानी भर के रखते हैं, उसी के जगह पर आपको क्या करना है, एक चावल का दाना, कितना, एक अक्षत का दाना पितरों के निमित्त एक लोटा भर कर रख दीजिएगा, उसके ऊपर कटोरी ढक कर रख दीजिए और एक चावल का दाना रख दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जो वो लोटा है ना, वो लोटा आपको सुबह पीपल के वृक्ष पर चढ़ा देना है, सुबह 10 बजे से पहले, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक दीपक जो हमने बताया दीपक लेना है, उसमें एक बाती लगानी है, लंबी बाती, तिल का तेल डालना है, तिल का तेल नहीं है तो घी डाल लीजिए, उसमें काले तिल थोड़े से डाल दीजिए। उसके बाद आपको दक्षिण दिशा की तरफ मुख करना है बाती का और पितरों के निमित्त लगा देना है। जो हमारा परंडा होता है, जो हमारा पानी पीने का जो स्थान होता है, वहाँ पर पितरों का निवास होता है। तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि एक दीपक अमावस्या को जरूर से लगाएं प्रदोष काल में, ठीक है। अब बढ़ लेते हैं हम अपने दूसरे और विशेष उपाय की तरफ। देखिए, पहले आप वीडियो में देख लीजिए, मैंने यहाँ पर तिल के तेल का प्रयोग किया है, इसलिए हमने यहाँ पर काला तिल नहीं डाला है। अगर आप घी का लगा रहे हैं तो आपको काला तिल डालना है, और अगर घी का नहीं लगा रहे, जो तिल के तेल का दीपक है, तो फिर कोई ज़रूरी नहीं है।
आप उसमें तिल डालें, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें और दक्षिण दिशा की तरफ ही करना है आपको उसका मुख, एक लोटा जल भरकर रखना ही रखना है। चलिए तो दूसरे उपाय की बात करते हैं। यहाँ पर आपको लेना है मिट्टी का दीपक एक, ठीक है, मिट्टी का दीपक लिया है। यहाँ पर बाती बनानी है दो, और आपको किस तरीके से रखनी है जो कि वीडियो में आप देख सकते हैं, इस तरीके से आपको दोनों तरफ मुख करके रखना है। तो यहाँ पर कौन सा दिया बन गया है, चौमुखी दीपक बन गया, ठीक है, चौमुखी दीपक बन गया है। अब इसका क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर भी समझ लीजिएगा। अगर ये उपाय कर सकते हैं तो ये उपाय कर लीजिए। अब चौमुखी दीपक बन गया। अब इसको यहाँ पर काला तिल का जो तेल होता है ना, तिल के तेल का जो तेल होता है वो बोतल बाजार में आराम से हमें मिल जाती है, वो लाकर रख लीजिए, क्योंकि अगर हमारे पास घी नहीं है तो वो घी के बराबर ही काम करता है। तो यहाँ पर इस तरीके से बोतल आती है, आप देख लीजिए, इस तरीके से तेल आता है, तिल के तेल का बोतल ले लीजिए। अब यहाँ पर इसको भर देना है। भरने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा काला तिल हो तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपको क्या करना है, ये दीपक लेकर जाना है पीपल के वृक्ष के पास। कहाँ लेकर जाना है, पीपल के वृक्ष के पास, और इसको जला देना है 10 बजे से पहले, सुबह 10 बजे से पहले आपको ये दीपक प्रज्वलित कर देना है, ठीक है। पितरों के निमित्त ये देखिए चौमुखी दीपक है, तो आप किसी भी दिशा में मुख करेंगे कोई दिक्कत नहीं है। चारों दीपक की बाती जो है वो जला दीजिएगा। बहुत प्यारा सा उपाय है, पितरों का स्मरण कर लीजिएगा। चलिए आप बढ़ते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ। देखिए गुरुजी ने एक उपाय बताया था सावन के महीने में कि दोनों हाथों में लोटा लेकर जल चढ़ाना है। अब ये उपाय सावन के महीने में भी कर सकते हैं और अमावस्या के दिन भी कर सकते हैं, कोई विशेष तिथि है, शिवरात्रि है, उसमें भी कर सकते हैं। तो ये दोनों हाथों में लोटा लेकर जल आप चढ़ाएंगे तो भी आपके पितृ खुश होते हैं और महादेव भी जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो कुछ ऐसे छोटे-छोटे उपाय हैं जो आप कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी के जो कष्ट हैं वो खत्म हो जाते हैं। कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव अवश्य।